हेलो फ्रेंड्स, मैं अनिल कश्यप राजपूत, मेरी वाटिका चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज मैंने अपने garden में क्या क्या ऐड किया है वो मैं आपको दिखाने वाली हूँ। ये मैंने कुछ शॉपिंग की है जो मैं आप सबके साथ शेयर करना चाहती हूँ। ये देखिए, ये कुछ pots हैं और ये तीन plants हैं। ये phoenix palm है जिसको मैंने नर्सरी से ख़रीदा है। ये मेरे को सेवेंटी रुपीज़ में मिला है। ये एक shade loving plant है और ये कि, ए, किसी भी साइज़ के पॉट में हम इसको लगा सकते हैं। इसकी हाइट भी ज़्यादा नहीं होती और देखने में भी ये बहुत ही सुंदर लगता है। देखिए, काफ़ी हेल्दी plant है, काफ़ी लीव्स हैं इसमें। देखिए, इसके बाद ये है prime rose और cinereriya. ये दोनों ही shade loving plants हैं और ये मेरे को फोर्टी फोर्टी रुपीज़ में मिले हैं दोनों ही, मतलब फोर्टी और फोर्टी एट्टी रुपीज़ हो गए दोनों के। और देखिए से ये prime rose कितना हेल्दी plants है और इसका का कलर कॉम्बिनेशन कितना अच्छा है। ये मैरून, वाइट और बीच में येलो कलर का कॉम्बिनेशन है जो बहुत ही सुंदर लग रहा है। काफ़ी हेल्दी plant है और इसमें पहले से ही काफ़ी फूल खिले हुए हैं। और ये cinereriya है, ये भी बहुत सुंदर लग रहा है। ये पिंक और वाइट का कॉम्बिनेशन है और काफ़ी हेल्दी plants हैं। इसमें काफ़ी बर्ड्स भी आई हुई हैं। ये दोनों ही plant shade loving plants हैं और इनको हम, ये जो मैंने पॉट ख़रीदे हैं छः छः इंच के पॉट हैं, मैं इन दोनों plants को इन pots में ही लगाने वाली हूँ। देखिए कितने सुंदर लग रहे हैं ये फ्लावर। देखिए, अब हम अपने pots को देख लेते हैं। ये मैंने फाइव pots ख़रीदे हैं। ये दो पॉट आठ आठ इंच के हैं। देखिए इनकी क्वालिटी कितनी अच्छी है और मैंने इनमें ड्रेनेज होल भी कर लिए हैं। और ये पॉट मेरे को सिक्सटी रुपीज़ में मिला है, आठ इंच का। सिक्सटी रुपीज़ वन पॉट, दो पॉट के वन ट्वेंटी हो गए। और इसके बाद मैंने ये तीन पॉट और लिए छः छः इंच के, जो मेरे को थर्टी थर्टी रुपीज़ में मिले हैं। देखने में बहुत सुंदर लग रहे हैं। देखिए, इन pots में हम अपने cinereriya और prime rose को लगाएंगे, क्योंकि cinereriya और prime rose को रूट रोट पसंद है और वो छोटे pots में ही अच्छी तरह से सरवाइव कर सकते हैं। इसके बाद हम देख लेते हैं अपने plants को।
prime rose और cinereriya को हम इन pots में लगाएंगे और बिल्कुल वेल ड्रेन सॉइल लेंगे और लगाने के बाद हम इनको ब्राइट सनलाइट में रखेंगे, ना कि डायरेक्ट सनलाइट में। डायरेक्ट सनलाइट में रखने से इनकी पत्तियां जलने लगती हैं और फूलों का कलर फेड हो जाता है। और ये शेड लविंग होने के कारण ऐसी जगह है जहां इनको ब्राइट सनलाइट मिलता है, तो वहाँ भी ये बहुत अच्छी फ्लावरिंग करते हैं। मेरा ये वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और अगर आपको अच्छा लगे तो लाइक कीजिएगा और शेयर भी कीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिएगा ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। Thanks for watching. Happy gardening.